नशे के अपराधी दो साल के अंदर जेल में होंगे शाह विशेष संवाददाता, नई दिल्ली केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने लोकसभा में कहा कि नशे के कारोबार से जुड़ा कोई कितना ही बड़ा अपराधी क्यों न हो, अगले दो साल के अंदर जेल में होगा। मादक पदार्थों के खिलाफ सरकार की नीति जीरो टॉलरेंस की है। आने वाली नस्लों को बर्बाद होने से बचाने के लिए इस लड़ाई में केंद्र और राज्य सरकारों को मिलकर लड़ना होगा। लोकसभा में ड्रुस्स के दुरुपयोग पर चर्चा का जवाब देते हुए शाह ने कहा कि कोई भी कहीं से भी बैठकर नशे का सामान भेज सकता है। इससे हमारे बच्चे फंसते हैं और हमारी नस्लें बर्बाद होती हैं। शाह ने कहा कि सरकार ने नशे के खिलाफ तीन हिस्सों में रणनीति बनाई है। पहली संस्थागत मजबूती और लगातार निगरानी, दूसरी एजेंसियों को मजबूत करना और आपसी तालमेल, तीसरा बड़े पैमाने पर जागरूकता और नशे की गिरफ्त में आए लोगों का पुनर्वास। पेज 12 दिल्ली पुलिस ने बुधवार को 1500 करोड़ रुपये की जब्त ड्रग्स जला दी। 2014 के बाद सत्तानवे हजार करोड़ की ड्रम्स जलाई शाह ने कहा 2006 से 2013 के बीच बाईस लाख इकतालीस हजार किलो ड्रग्स जब्त हुई। 2014 से 2022 तक बासठ लाख साठ हजार किलो ड्रग्स पकड़ी गई। कीमत में देखें तो तब तेईस हजार करोड़ की ड्रग्स जब्त की गई थी। अब सत्तानवे हजार करोड़ के मादक पदार्थ जब्त कर जलाए जा चुके हैं।